इस कहानी की कोई घटना, कोई पात्र काल्पनिक नहीं है सिल्वर स्क्रीन के बाद अब जिन्दगी की स्टेज पर मा की भूमिका में कीश्वर मर्चिंट राय और पिता के रूप में सुयश राय दिखाई दें बच्चे की कास्टिंग अभी जारी है वो आने वाली है या आने वाला है ये जल्दी पता चल जाने वाला है कोई छोटे छोटे हातों से हमारा संसार सजाने वाला है बच्चपन जीने का एक मौका फिर से लाने वाला है उंगली पकड़ कर किसी नए रस्ते ले जाने वाला है बेटा तेरी हर जिद का मतलब पूछूँगा तू बाप बनेगा जिस दिन तुझसे तब पूछूँगा दादा जी का ये कहना अब सच होने वाला है कोई नटकट नानी का अराम चुराने वाला है और वो जिसने अपना सब कुछ बाटा आधा आधा है प्यार जिसका बाकी सब से नौ महीने ज़ादा है कभी हसाने कभी रुलाने रात जगाने वाला है अभी तो वश्चुरुआत है वो खूब नचाने वाला है प्यार उससे रोज-रोज बार-बार होगा अभी बहुत कुछ बाकी है जो पहली बार होगा उसे अपने पेरों पर चलते देखना उसका मा कहते खुद को पिखलते देखना धेर सारे नए नए एहसास कराने वाला है कोई कमरे की छट पर अब तारे लगाने वाला है वो आने वाली है या आने वाला है ये जल्दी पता चल जाने वाला है कोई छोटे छोटे हातों से हमारा संसार सजाने वाला है